गड़नी आरिकशिरी शृष्टी भूषण माताजी ससंग का इस वर्ष का मंगल चातुर मास टीकमगड के वैद्य कलोनी में होना सुनिश्चित हो चुका है टीकमगड की ओर बढ़ती आरिकशिरी ससंग 14 माई को बानपुर पहुची जिन धर्म प्रभाविका गड़नी आरिकशिरी शृष्टी भूषण माताजी ससंग और आरिकशिरी विश्वियश्मती माताजी का 31 स्वा चातुर मास मंध्य प्रदिश की धरा पर पहली बार होगा टीकमगड के वैद्य कलोनी वासियों को अपना अशिर्वात देने के लिए आरिकशिरी निरंतर टीकमगड की ओर बढ़ रही है विगत दिनों टीकमगड वासियों ने श्रद्धान वत धंग से आरिकश्री ससंग को चातुर मास के लिए शुरी फल भेट कर निवेदन किया था जिसके बाद आरिकश्री ने अपनी स्विक्रिती प्रदान की 14 माई को आरिकश्री ससंग का पदारपन टीकमगड से लगभग 10 क्लो मीटर दूरी परिस्थेत बानपुर में हुआ जहां भगतों ने आरिकश्री का स्वागत किया मध्यप्रदेश के पहले और सैयम वर्ष के 31 वर्षा योग के लिए टीकमगड जाते समाए आरिकश्री ने बानपुर में प्रभुदर्शन किये जनफोकस के लिए बानपुर उत्तरप्रदेश से राजेश पंचोलिया के रिपोट